हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैं काढ़े की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद है। जैसा कि अभी चेंज ऑफ़ सीज़न में वायरल इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से घर घर में देखा जा रहा है। किसी को सर्दी, खांसी, जुकाम, अचानक से फीवर आ जाना, पेट में दर्द हो जाना, हेडेक हो जाना, इन सब चीज़ों के लिए ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज मैं बहुत ही ख़ास मसाला का यूज़ करूँगी। इस मसाले को शायद आपने कभी देखा भी हो। इसका नाम पिपली है। इसे च्यवनप्राश में भी दिया जाता है। इसके साथ साथ मैं और कुछ मसालों का यूज़ कर रही हूँ। चार पांच पत्ते तेज़पत्ता का लेंगे। ये सोंठ है। इसके जगह पे आप अदरक भी ले सकते हैं। अदरक को सुखा दिया जाए तो सोंठ बन जाता है। दो टुकड़ा दालचीनी का है, पाँच छः लौंग है और दो पीस लौंग पीपर है, यानी कि पिपली। ये काफ़ी फ़ायदेमंद है, जिसे औषधियों में भी यूज किया जाता है। और चार पांच गोल मिर्च को पीस कर ली हूँ। आप चाहें तो खड़े गोल मिर्च को कूट कर लें। अब इसे आप किसी खल में अच्छे से कूट लें। इसका पाउडर नहीं बनाना है, इसे दरदरा ही कूटना है। इसमें मैं जो भी मसाले यूज कर रही हूँ, कहीं ना कहीं हमारे हेल्थ बेनिफिट से जुड़ा हुआ है। और ये ख़ास कर जाड़े के दिनों में काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसे ज़रूर जाड़े के दिनों में पिया करें। इस तरह का काढ़ा हमारे लंग्स इन्फेक्शन और डाइजेशन सिस्टम के लिए काफ़ी उपयोगी है। इस तरह का काढ़ा यदि आप पूरे जाड़े में लेते हैं तो बीमारियाँ आपसे कोसों दूर रहेगी और आपको चुस्त दुरुस्त भी रखेगी। अब इसमें मैं पाँच छः लौंग डाल रही हूँ। लौंग हमारे श्वसन तंत्र में उपयोगी होने के साथ साथ ये माउथ फ्रेशनर का भी काम करती है। अब इसमें चार पांच तेज़पत्ते को दो तीन भाग में तोड़कर डालेंगे। तेज़पत्ता भी हमारे डाइजेशन के लिए काफ़ी उपयोगी है। इसे भी थोड़ा कूट लेंगे। लास्ट में मैं इसमें गोल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। इसमें मैं एक ख़ास इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ, जैसे पिपली या लौंग पीपर भी कहते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब इसमें मैं 300 सौ एम एल के लगभग पानी डाल रही हूँ और इसमें सारे कुटी हुई मसाले को डाल देंगे।
अब इसमें दो पिंच जितना हल्दी डालेंगे। इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में रख के छोड़ देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। इसे इतना उबालना है कि ये क्वांटिटी में आधा हो जाए। इस काढ़े को आप एक बार बनाकर स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। इस तरह का काढ़ा पाँच साल से ऊपर के बच्चे और बारह साल तक के बच्चे को एक टेबल स्पून ही देंगे। और इसे प्रेगनेंसी के दौरान कभी नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी गर्म होता है। इसे बनाने के समय दो टेबल स्पून काढ़ा लेंगे और एक टेबल स्पून हनी डालेंगे। यदि आपको हनी पसंद ना हो तो इसके जगह पे काला नमक लें और आधा नींबू भी निचोड़ कर ले लें। अब इसमें गर्म पानी डाल लेंगे और इसे खाली पेट डेली सुबह में लेंगे। इस काढ़े में तीन बातों का हमेशा ध्यान रखें। बारह साल से बड़े लोग इसे दो टेबल स्पून डालकर पिए और इसे गर्म पानी में ही लें। बारह साल से छोटे बच्चे और पाँच साल से बड़े बच्चे एक टेबल स्पून ही लें। पाँच साल से छोटे बच्चे को ये ना दें। तीसरी बात, प्रेगनेंसी में इसे कभी ना पिए क्योंकि इसका तासीर काफ़ी गर्म होता है। ये हमारे इम्यून पावर को भी बूस्ट करती है। इस तरह का काढ़ा आप भी बनाएँ और इसका बेनिफिट उठाएँ।